अगर आपका वही पुरानी पुरानी सब्जियाँ खाकर दिल भर चुका है तो आप ये नई तरीके की besankisabji बहुत आराम से बना सकते हैं और जिसे भी बना के खिलाएंगे उसको काफ़ी मज़ा आएगा। तो चलिए आज बेसन की एक नई सी रेसिपी बनाते हैं, जिसके लिए मैंने यहाँ पर ले लिया है बेसन। मैंने यहाँ पर यशराज गोल्ड का बेसन लिया है। इस बेसन की जो क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी होती है। अगर आप इससे रेसिपी बनाते हैं या बेसन की कोई भी सब्जी वगैरह बनाते हैं तो बहुत सॉफ्ट बनती है। तो यहाँ पर हमने ये बेसन ले लिया है। इसके साथ ही ले लेना है एक आपको मेजरिंग कप। कोई भी कटोरी ले ले छोटी, या फिर आप जितने लोगों के लिए बना रहे हैं सर्विंग के लिए उस हिसाब से यहाँ पर आप बेसन ले सकते हैं। मैं यहाँ पर तीन से चार लोगों की सर्विंग के लिए बना रही हूँ, तो एक से डेढ़ कप बेसन यहाँ पर मैं ले रही हूँ। एक कप बेसन देखिए हमने बाउल में ले लिया है। ये 120 एम एल का कप है, यानी कि हमने जो बेसन तकरीबन यहाँ पे लिया है 200 ग्राम के करीब लिया है। अब बेसन को हम इसमें ऐड कर लेंगे और इसके बाद हम इसमें कुछ चीज़ें और डालेंगे। बहुत ही मिनिमम सी, बहुत ही आसान सी रेसिपी है। अगर आपको आज की मेरी ये रेसिपी पसंद आती है फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। थोड़ा सा जीरा डाल रहे हैं, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और कलर के लिए इसमें हम आधा चम्मच के करीब हल्दी ऐड कर रहे हैं। और इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे स्वाद अनुसार नमक। बहुत ही बेसिक सी चीज़ें हम इसमें डाल रहे हैं। अगर आप तीखा खाना पसंद करते हैं तो इसमें थोड़ी सी मिर्च ऐड कर सकते हैं, लेकिन इसके बाद आपको यहाँ पर ऑयल डालना ज़रूरी है। दो छोटे चम्मच इसमें तेल डाला है मैंने। तेल डालने से क्या होगा, जो सब्ज़ी हम बनाएंगे ये बहुत खस्ता बनेगी और सॉफ्ट बनेगी। फ्रेंड्स आप इसको अच्छे से मिक्स कर लें और ये जो आज की रेसिपी है ये बहुत ही यूनिक सी है, बहुत डिफरेंट स्टाइल में आज हमने इसे बनाया है। तो बिना स्किप किए वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी आज की ये नई सी वीडियो। तो आप इसे अच्छे से मिक्स करके, जैसे हम मोयन लगाते हैं ना, बस आपको उसी तरह से इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब आपको पानी लेना है, तो दो बड़े चम्मच यहाँ पर पहले मैंने पानी इसमें डाला है। किसी भी रेसिपी में आप पानी खट्टा ना डालें, थोड़ा-थोड़ा करके ही आप पानी को डालें। जब पानी ज़्यादा, अ, ज़रूरत ना हो तो ज़्यादा ना डालें, इससे क्या होता है कि आपकी रेसिपी ख़राब नहीं होती है। देखिए यहाँ पर हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। आपको गूंदना नहीं है, सिंपली इसे मिक्स करना है। तो बस हाथों पर थोड़ा सा ऑयल ले लें और इसे हम चिकना कर लेते हैं इस तरह से। तो ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब आपको इसे कवर कर देना है पाँच मिनट के लिए। तो पाँच मिनट तक हम इसे कवर करके छोड़ देंगे। पाँच मिनट तक जब ये रेस्ट करता है तब तक यहाँ पर आप गैस पे थोड़ा सा पानी रख लें। मैंने एक लीटर पानी को बॉयल होने के लिए रख दिया है। अब इसमें हम क्या करेंगे, थोड़ा सा यहाँ पर ऑयल को ऐड कर देंगे। इससे क्या होगा, नमक और तेल आपको यहाँ पर डालना ज़रूरी है। तो थोड़ा सा नमक डाल देंगे। नमक डालने से क्या होगा, आपकी सब्जी में फीकापन नहीं आएगा। और यहाँ पर थोड़ा सा ऑयल डालेंगे तो ये आपस में बिल्कुल भी चिपक के ख़राब नहीं होंगे। तो पानी को उबलने के लिए हम रख देते हैं। जब तक हम चेक कर लेते हैं जो हमने बेसन को मिक्स करके रखा था, पाँच मिनट हो गए हैं रेस्ट करते हुए। अब देखिए यहाँ पर ये अच्छे से सेट हो चुका है। अब इसे हम एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे और आप देख सकते हैं आपको किस तरह का इसका आटा लगाना है। काफ़ी सख्त सा आटा आपको इसके लिए लगा लेना है। अब ये देखिए अब इससे चलते हैं हम अपनी रेसिपी को बनाने के लिए। फ्रेंड्स, आज से पहले आपने इस रेसिपी को कभी ट्राई किया है या नहीं, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अब आपको किसी भी सरफेस पर इसे इस तरह से रोल कर लेना है। ये देखिए, अब आप बराबर से पोर्शंस में इसे कट कर ले, तो मैं इसे चार भागों में कट कर रही हूँ बराबर के, इस तरह से। जब आप नाइफ़ से इसे कट करते हैं तो बराबरी का ये कट जाता है। अब आपको हाथों से इसे इस तरह से फ्लैट कर लेना है, जिस तरह से मैं फ्लैट कर रही हूँ। अच्छे से आप ये फ्लैट कर लें। उसके बाद यहाँ पर आपको ले लेना है घर के चम्मच। जी हाँ, नॉर्मल जिनसे हम मेजरिंग करते हैं ना, चाय वगैरह वाले चम्मच जो होते हैं, बस आपको सिंपली वही चम्मच ले लेना है और इस तरह से आपको इन चम्मच की जो साइड से इसमें इसे रोल करके इस तरह से बिल्कुल चिपका देना है। और इससे पहले मैं आपको बताना भूल गई कि चम्मच में हल्का सा ऑयल लगा ले से क्या होगा, जब आप इसे डीमोल्ड करेंगे तो बहुत आसानी से ये निकल जाएगा। फिर से देखिए, दूसरा भी मैं इसी तरह से इसे फ्लैट कर लेती हूँ और एक चम्मच लेती हूँ, इसके बीच में रख कर दोनों साइड से इसे हम सील कर देंगे। बहुत अच्छे से आप इसे सील कर दें, निकालने में आपको इसे कोई दिक्कत नहीं होगी। बस हल्का सा आप चम्मच के ऊपर ऑयल से ग्रीसिंग कर लें। तो फ्रेंड्स, ये रेसिपी आपने आज से पहले कहीं देखी है या नहीं, मुझे कमेंट में बताएंगे आप ज़रूर, ठीक है ना। आप देखिए यहाँ पर दोनों चम्मच हमने तैयार कर ली हैं। इसी तरह बाकी के भी हम रेडी कर लेंगे। जब भी आपको समझना आए कि आज घर में क्या बनाया जाए और बाहर से सब्ज़ी लाने का मन ना करे, तो आप बेसन से इस तरह की नई तरीके की रेसिपी बना सकते हैं और घर वालों को भी काफ़ी पसंद आएगी, क्योंकि ये बहुत ही यूनिक लगती है और खाने में जो इसका स्वाद है ना, वो बहुत ज़्यादा अलग सा होता है। तो सारे के सारे चम्मच हमने यहाँ पर रेडी कर लिए हैं इस तरह से। और अब पानी में भी उबाल आ चुका है, तो उबलते हुए पानी में जो प्रिपेयर किया था हमने बेसन को चम्मच पे लपेट कर इस तरह से हम उबलते हुए पानी में ये डाल देंगे। एक एक करके आप यहाँ पर सारे के सारे चम्मच इस तरह से इसमें डाल दें। पानी को उबाल लेना है यहाँ पर, जब अच्छे से उबल जाए तभी आपको इस प्रोसेस को फ्रेंड्स फॉलो करना है। देखिए सारे के सारे हमने डाल दिए हैं इस तरह से। अब क्या करना है, आपको इसे कवर कर देना है और कवर करके आपको इसे 10 से 12 मिनट तक पकाना है हाई फ्लेम पर। गैस की आंच आपको कम नहीं करनी है, हाई फ्लेम पर ही आपको इसे 10 से 12 मिनट पकाना है। 10 से 12 मिनट हो चुके हैं। अभी आप देख सकते हैं इसका जो साइज़ है वो थोड़ा सा इंक्रीज़ हो गया है और हमने इसमें किसी सोडे का भी यूज़ नहीं किया है। बहुत ही घर की बेसिक सी चीज़ों से हमने इस रेसिपी को बनाया है। अब आप इसे किसी भी चम्मच से इस तरह से एक प्लेट पर निकाल लें। ये देखिए, सारे के सारे पीसेस आप निकाल लें, गैस की फ्लेम को कर दें बंद और इसे हम थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा तब हम इसे डिमोल्ड करेंगे। तो अभी ये बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं हुआ है, लेकिन मैं इसे निकाल रही हूँ और आप देख सकते हैं कितना आसान है इसे निकालना। इसी तरह से मैं सारे के सारे चम्मच से इसे डिमोल्ड कर लूँगी और सबसे बहुत आसानी से निकल के, ये देखिए बहुत आसानी से ये निकल रहे हैं। आपको यकीन नहीं होगा कि ये निकालना इतना आसान है। देखिए यहाँ पर हमने ये सारे के सारे डिमोल्ड कर दिए हैं। अभी यहाँ पर आपको एक स्पेशल सा मसाला तैयार करना है, जिसके लिए यहाँ पर मैंने आधा कप दही लिया है। दही आपका खट्टा नहीं होना चाहिए। इसमें हम ऐड करेंगे लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च भी डाल रही हूँ। इसके साथ ही इसमें डालना है आपको छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटी चम्मच भुने हुए जीरे का पाउडर, चिली फ्लेक्स ऐड करने के साथ ही हमने इसमें हल्दी भी डाल दिया है। और अब यहाँ पर हम ले रहे हैं स्पेशल चीज़ किचन किंग मसाला। तो यहाँ पर मैंने ये भी यशराज का लिया है। ये बहुत ही अच्छे मसाले होते हैं, इसकी जो स्पाइसेस और अरोमा होती है ना वो बहुत अच्छी होती है। तो यहाँ पर मैं एक छोटी चम्मच किचन किंग मसाला ऐड कर रही हूँ। इसका फ्लेवर इस सब्जी में अलग ही लेवल का आएगा फ्रेंड्स। तो देखिए यहाँ पर हमने इसे अच्छे से मसाले में मिक्स कर लिया है। इसमें हम थोड़ा सा पानी भी डाल देंगे जिससे मसाला अच्छे से मिक्स हो जाए। बहुत ही बेसिक मसाले हैं, घर में ही रखे हुए मसालों का यूज़ करना है आपको। अब ये पूरी तरह से ठंडा हो गया है। अब हम इसे छोटे-छोटे से पीसेस में कट कर लेंगे इस तरह से। ये देखिए, जब आप ये पूरी तरह से ठंडे कर लें तभी आप इसे काटें। अगर आप इसे गर्मा-गर्म में काट लेंगे तो ये बीच से टूट सकते हैं, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा खस्ता बने हुए हैं। आप इसे देख सकते हैं और इसका टेक्सचर देख सकते हैं कैसा आया है। तो आज फ्रेंड्स हम क्या बना रहे हैं आपको अब तक तो समझ आ गया होगा। हम बना रहे हैं besankichap. आपने सोया चाप खाई होगी लेकिन बेसन चाप कभी भी ट्राई नहीं की होगी। तो आज हम बना रहे हैं बेसन चाप, जिसकी सब्ज़ी हम बना के तैयार करेंगे। तो यहाँ पर देखिए सारे के सारे हमने बना के काट लिए हैं इस तरह से। और अब गैस पे आपको क्या करना है, पैन रख लेना है। पैन को आपको थोड़ा सा हीट करना है। इसके साथ ही हम इसमें डाल देंगे दो बड़े चम्मच कुकिंग ऑयल। ऑयल को आप अच्छे से गर्म कर लें। एक बार तेल अच्छे से गर्म हो जाता है तब आप काटी हुई चॉप्स को इसमें ऐड कर लें और इसे हम हल्का सा सौटे करेंगे। जब आप इसे हल्का सा फ्राई कर लेंगे तो इसके ऊपर क्या होगा, एक ये अच्छे से फॉर्म हो जाएगा। ये बिल्कुल भी जब हम इसकी सब्जी बनाएंगे तो टूटने का डर नहीं रहेगा। वैसे तो ये टूटेंगे नहीं, लेकिन जब आप इसे फ्राई कर लेते हैं ना इसका स्वाद भी और ज़्यादा बढ़ जाता है। तो फ्रेंड्स रेसिपी कैसी लग रही है, अगर अच्छी लग रही है तो नीचे दिए गए बटन पर क्लिक करके वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर करना ना भूलिएगा अपनी फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ। और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और देखिए सारे के सारे हमने दो मिनट में फ्राई करके प्लेट पे निकाल लिए हैं। अब उसी ऑयल में हमने जीरा, बड़ी इलायची और दो लौंग डाल देने हैं। ये स्पाइसेस जब हम ऐड करते हैं ना तो इसका जो अरोमा होता है और इसकी खुशबू होती है ना, वो सब्ज़ी का टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ा देती है। तो आप ज़रूर ऐड करें और हल्का सा जब इसे सौटे करें, इसमें हम ऐड कर देंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट। एक छोटी चम्मच ही आपको डालना है। हमारी सब्ज़ी में प्याज और टमाटर का यूज़ बिल्कुल नहीं कर रहे हैं, बिना प्याज टमाटर के आज हम इस सब्ज़ी को बना रहे हैं। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो आप इसे भी स्किप कर सकते हैं। सिंपली आप इसे जीरा और लौंग का तड़का लगाएँ और इसके बाद जो मसाला हमने मिक्स किया है, आप इस मसाले को इसमें ऐड कर दें और इसे अब हम अच्छे से कर लेंगे मिक्स। फ्रेंड्स, आप जब भी कोई सब्ज़ी वगैरह बनाएं तो उसका जो मसाला होता है ना, वो बहुत अच्छे से भूनें। थोड़ा सा नमक ऐड कर रही हूँ इसमें। नमक हमने पहले भी डाला है तो आपको नमक थोड़ा कम डालना है। कवर करके मसालों को पाँच मिनट तक हमें पका लेना है। पाँच मिनट बाद हम इसे खोलेंगे तो आप देखेंगे ऑयल सरफेस पे आपको दिखेगा और अच्छे से हमारा जो मसाला है यहाँ पर भुन चुका है। एक से दो बार हम इसे अच्छे से कर लेंगे मिक्स। मैंने इस सब्ज़ी में बहुत ही कम ऑयल डाला है, आप चाहें तो इसका जो ऑयल है आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और बनाए हुए जो चाप है बेसन की, हम इसमें ऐड कर देंगे और इसके बाद इसके ऊपर से हम फ्रेशली धनिया ऐड करेंगे। विंटर्स में जो धनिया होती है ना, वो बहुत ही अच्छी आती है, एकदम हरी भरी। तो खूब सारा धनिया इसमें ऐड करें इस सब्जी में, धनिया का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। अच्छे से मिक्स कर लें और अब इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। तो जिस पानी में हमने चाप को बॉईल किया था उसी पानी का यूज़ मैं ग्रेवी में कर रही हूँ। इसमें काफ़ी सारा न्यूट्रिएंट्स होता है। अब इसके बाद मैं इसी यशराज का यहाँ पर गरम मसाला ऐड कर रही हूँ। बहुत ही अच्छा सा इसमें फ्लेवर आ जाएगा जब आप ऊपर से इसमें गरम मसाला ऐड करते हो। कवर करके थोड़ी देर के लिए पकाएंगे। जब ये अच्छे से पक जाएगी, गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। और यहाँ पर देखिए हमारी टेस्टी सी बेसन की नई तरीके की सब्ज़ी बनके तैयार है। चलिए अब इसे सर्व करते हैं। तो आप इसे राइस या रोटी किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। और बहुत ही डिलीशियस सी ये सब्ज़ी बन के तैयार होती है। तो I hope friends आपने आज की इस रेसिपी को काफ़ी इंजॉय किया होगा। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कीजिएगा और इस रेसिपी को आप ट्राई ज़रूर करें, आपको बहुत पसंद आएगी। और अपना फीडबैक देना मुझे ना भूलें। और अभी मैं इसको दिखाती हूँ आपको कि ये कैसी बनी है। देखने में तो बहुत ही अच्छी लग रही है, खाने में भी ये लाजवाब है।